हम आपको आईरन OEI 177 में से पावर कोट चेन करने का तरीका दिखा रहे हैं पावर कोट चेन करने के लिए ये टू पार्ट स्क्रू डाइवर के जरूरत पढ़ेगी सबसे पहले बेक कवर में 21 सी पास टिकर निकालेंगी उसके बाद ये स्क्रू निकालेंगी अब हम बेक कवर को इस तरह से निकालेंगी अब हम ये हैंडल के स्क्रू को यहां से निकालेंगी अब हम रहे हैंडल के स्क्रू आप्रू एंडल के लिए पास बाद पास तरह से निकालेंगी अब हमारा हैंडल निकल गया है अब हम ये टोप कोवर के तिनो स्क्रू को निकालेंगे अब पावर कोड के ये तिनो कनेक्शन निकालेंगे अब हम निया पावर कोड के कनेक्शन करेंगे L सिम्बॉल के साथ ब्राउन वायर को कनेक्शन करेंगे N सिम्बॉल के साथ ब्लू वायर का कनेक्शन करेंगे और अर थिंग के सिम्बॉल के साथ ये लो विद ग्रीन वायर का कनेक्शन करेंगे अब हमारे पावर कुड का कनेक्शन पुजी तरह से हो गया है अब हम ये टोप कोवर को इस तरह से रख कर यहां पर तिना स्कुरू फिट करेंगे यहां ओकin तरह से रख करेंगा अब स्क Details खाड़ करेंगे जसलिवार मेंस्तैंप कि पॉक को उसके बाद हम एंडर को इस तरह से रखकर एंडर का स्क्रू को फिर करेंगे अब हम ये स्ट्रेंज रिलिवर को इस तरह से बिठाएंगे और बोटम कावर को इस तरह से रखकर फिट करेंगे तरह से रखकर प्रपबर की बिलिगर कर ऊचकर ही बटास looking अब हमारी आईरन पूरी तरह से कंप्लिट हो गई है